हेलो, मैं सारिका मिश्रा Exam Conquers के यूट्यूब चैनल में आप लोगों का स्वागत करती हूं। दोस्तों, UP POLICE के लिए जीएस की स्पेशल टेस्ट सीरीज चला रहे हैं हम लोग। चलिए तो उसको सॉल्व करते हैं। पॉइंट नंबर वन देखते हैं, शराब पर उत्पादन कर लगाया जाता है। तो शराब पर उत्पादन कर कौन लगाता है? केंद्र सरकार लगाती है या राज्य सरकार? तो देखिए, राज्य सरकारों द्वारा शराब पर उत्पादन कर लगाया जाता है। चलिए पॉइंट नंबर टू देखते हैं। पॉइंट नंबर टू में दिया है, योजना आयोग के स्थान पर एक नई संस्था नीति आयोग का गठन किया गया। कब किया गया है नीति आयोग का गठन? तो एक जनवरी 2015। ये डेट आप लोग याद रखिए। देखिए, नीति आयोग का गठन योजना आयोग की जगह में हुआ है। तो कब किया गया है नीति आयोग का गठन? तो एक जनवरी 2015 को। पॉइंट नंबर तीन देखते हैं। तीन में क्या दिया है? कौन सा भारत में सतत विकास लक्ष्यों के कार्यान्वयन के लिए नोडल एजेंसी संस्था है? तो कौन सी संस्था है? देखिए, नीति आयोग है। ठीक, पॉइंट नंबर चार देखिए, चार में क्या दिया है? भारतीय स्टेट बैंक की स्थापना कब हुई थी? तो 1955 में भारतीय स्टेट बैंक की स्थापना हुई थी। पॉइंट नंबर पांच देख लीजिए, किस उद्योग में अभ्रक कच्चे माल के रूप में प्रयुक्त होता है? देखिए, वो कौन सा उद्योग है जिसमें अभ्रक कच्चे माल के रूप में प्रयुक्त होता है? तो वो है विद्युत। कौन सा उद्योग है? विद्युत उद्योग में। पॉइंट नंबर छह देख लीजिए, मोनाजाइट किसका अयस्क है? मोनाजाइट किसका अयस्क है? तो थोरियम का अयस्क है मोनाजाइट। पॉइंट नंबर सात, किसने भारी पानी की खोज की? तो भारी पानी की या भारी जल की खोज किसने की है? हेराल्ड क्लेटन उरे ने। क्या होता है इसका सूत्र? डी टू ओ। भारी जल का रासायनिक सूत्र क्या होता है? डी टू ओ होता है। पॉइंट नंबर आठ देखिए, सिगरेट लाइटर में कौन सी गैस प्रयुक्त होती है? तो कौन सी गैस प्रयुक्त होती है? ब्यूटेन सिगरेट लाइटर में प्रयुक्त होने वाली गैस होती है। पॉइंट नंबर नौ, प्राकृतिक रबड़ किसका बहुलक है? यह प्रश्न पूछा जाता है। आइसोप्रीन किसका बहुलक है? आइसोप्रीन का बहुलक है। पॉइंट नंबर दस देखिए, विकास के उत्परिवर्तन सिद्धांत का प्रतिपादन किया था। तो किसने किया था? ह्यूगो डी व्रीज ने किया था। विकास के उत्परिवर्तन सिद्धांत का प्रतिपादन किया था ह्यूगो डी व्रीज ने। अब विकास का उत्परिवर्तन सिद्धांत है क्या? देखिए, नई जाति की उत्पत्ति अचानक एक ही में होने वाली स्पष्ट तथा स्थायी वंशागत बड़ी विभिन्नताओं या उत्परिवर्तनों के कारण होती है। फिर देख लीजिए, नई जाति की उत्पत्ति अचानक एक ही में होने वाली स्पष्ट तथा स्थायी वंशागत बड़ी विभिन्नताओं या उत्परिवर्तनों के कारण होती है। जाति का पहला सदस्य जिसमें उत्परिवर्तन लक्षण दिखाई देता है उत्परिवर्ती कहलाता है। ठीक, अब चलिए पॉइंट नंबर ग्यारह देख लीजिए, विकासवाद का सिद्धांत किसने दिया या किसने प्रतिपादित किया? तो चार्ल्स डार्विन ने किया। ये दोनों सिद्धांत अलग अलग हैं, विकास के उत्परिवर्तन का सिद्धांत और विकासवाद का सिद्धांत, ये दोनों अलग अलग सिद्धांत हैं। देखिए, विकासवाद का सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? तो चार्ल्स डार्विन ने किया। अब देखिए विकासवाद का सिद्धांत क्या है। देखिए, प्रकृति क्रमिक परिवर्तन द्वारा अपना विकास करती है। विकासवाद कहलाने वाला यही सिद्धांत आधुनिक जीव विज्ञान की नींव भी बना। ठीक ना। पॉइंट नंबर बारह देखिए, बारह में क्या दिया है? उड़ने वाली स्तनपायी है। तो कौन है उड़ने वाला स्तनपायी? चमगादड़ है। देखिए, चमगादड़ पक्षी वर्ग में नहीं आता है, यह एकमात्र ऐसा स्तनधारी है जो उड़ सकता है। देखिए, यह स्तनधारी भी है और उड़ भी सकता है। पॉइंट नंबर तेरह देख लीजिए, प्रायः जो भालू गलियों में तमाशा दिखाता है वह रीछ प्रजाति का भालू होता है। पॉइंट नंबर चौदह, भारत में किसी राज्य की राज्यपाल बनने वाली पहली महिला कौन है? सरोजिनी नायडू हैं। कौन है? सरोजिनी नायडू। अब यह किस राज्य की राज्यपाल बनी और कब बनी? देखिए, उन्नीस सौ सैंतालीस में संयुक्त प्रांत की राज्यपाल बनी थी सरोजिनी नायडू। अब संयुक्त प्रांत को उत्तर प्रदेश के नाम से जाना जाता है। दोस्तों, अगर आप लोगों को यह वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज मेरे चैनल Exam Conquers को लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में बेल आइकन का बटन भी दबा दीजिए। पॉइंट नंबर पंद्रह देखिए, भारत में राज्य विधान पालिकाओं का उच्च सदन कौन सा है? तो विधान पालिका परिषद या विधान पालिका परिषद कहिए इसे या विधान परिषद कहिए। और निम्न सदन कौन सा होता है? विधानसभा होता है। चलिए आगे देखते हैं पॉइंट नंबर सोलह, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत विधान परिषद की स्थापना या समाप्ति की व्यवस्था की गई है? तो अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर के अंतर्गत विधान परिषद की स्थापना तथा समाप्ति की व्यवस्था की गई है। पॉइंट नंबर सत्रह देखिए, भारत की पहली महिला मुख्यमंत्री बनी तो कौन बनी है? सुचेता कृपलानी। भारत की पहली महिला मुख्यमंत्री बनी है सुचेता कृपलानी।
पॉइंट नंबर 18 देख लीजिए, वर्तमान में भारत में कुल उच्च न्यायालय कितने हैं? वर्तमान में भारत में कुल उच्च न्यायालय कितने हैं? तो 25 है। कितने हैं? 25 उच्च न्यायालय हैं वर्तमान में। बोकारो इस्पात कारखाने में किस देश का सहयोग प्राप्त किया गया था? तो पूर्व सोवियत संघ का सहयोग प्राप्त किया गया था। बोकारो इस्पात कारखाना है कहाँ? झारखंड में है ये। पॉइंट नंबर 20 देखिए, भारतीय हीरा संस्थान कहाँ स्थापित किया गया? तो सूरत में स्थापित किया गया है भारतीय हीरा संस्थान। पॉइंट नंबर 21 देखिए, रेणुकूट स्थित एल्यूमिनियम की फैक्ट्री हिंडाल्को का वहां स्थित होने का मूल कारण क्या है? तो बिजली की प्रचुर आपूर्ति है इसका मूल कारण। देखिए, रेणुकूट में स्थित एल्यूमिनियम की फैक्ट्री हिंडाल्को का वहां स्थित होने का मूल कारण है बिजली की प्रचुर मात्रा की आपूर्ति। पॉइंट नंबर 22 देख लेते हैं, भारत में दीर्घकालिक राजकोषीय नीति की घोषणा किस वित्त मंत्री द्वारा की गई थी? तो वीपी सिंह द्वारा की गई थी। किस मंत्री द्वारा की गई थी? वीपी सिंह द्वारा की गई थी। पॉइंट नंबर 23 देखिए, आयात एवं निर्यात, आयात एवं निर्यात पर लगाए जाने वाले कर को किस नाम से जाना जाता है? तो देखिए, सीमा कर या सीमा शुल्क के नाम से जाना जाता है। पॉइंट नंबर 24 देख लीजिए, किस बैंक ने चीन में, किस बैंक ने चीन में अपनी पहली शाखा खोली थी? तो किसने खोली थी? इस भारतीय स्टेट बैंक ने। पॉइंट नंबर 25 देखते हैं, विधायी शक्तियों का केंद्र तथा राज्यों के मध्य वितरण संविधान की किस अनुसूची में वर्णित है? तो सातवीं अनुसूची में वर्णित है। दोस्तों, अगर आप लोगों को इन प्रश्नों की पीडीएफ लेनी है तो वो हमारे टेलीग्राम चैनल पर उपलब्ध है। टेलीग्राम चैनल का लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। साथ में चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन का बटन भी दबा दीजिए। धन्यवाद।